हेलो दोस्तों, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का online Adda for study YouTube channel पर। इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं एक बड़ी और लेटेस्ट अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है B.Ed वर्सेस बीटीसी मामले को लेकर। B.Ed वर्सेस बीटीसी मामले पर बड़ी अपडेट सामने निकल कर आ रही है। B.Ed करने वाले अभ्यर्थियों के लिए बड़ी खुशखबरी सामने निकल कर आ रही है, क्योंकि B.Ed करने वाले अभ्यर्थियों के संबंध में कोर्ट के माध्यम से एक बड़ा आदेश दिया गया है। कोर्ट ने जो फैसला है पूरे तरीके से पलट करके रख दिया है, जहां पे B.Ed को शामिल करने के संबंध में या B.Ed को प्राथमिक में बनाए जाने को लेकर आदेश दिया गया है। अब जज की तरफ से दिए गए आदेश को अगर आप समझें तो उन्होंने बहुत सारी जो बातें हैं अपने ऑर्डर के अंदर कही हैं। चाहे अगर बात की जाए B.Ed को माइग्रेट करके प्राथमिक में बनाए जाने को लेकर हो या B.Ed को बाहर करने को लेकर जो आदेश दिया गया है सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के माध्यम से, उसको उन्होंने कहा कि ये कोई सॉल्यूशन नहीं है। अगर बात की जाए एनसीटीई की योग्यता के बारे में, इसको लेकर भी कोर्ट के माध्यम से बहुत सारी चीज़ें कही गई हैं और ये ऑर्डर B.Ed करने वाले अभ्यर्थियों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि इसको 6/11/2024 को जारी किया गया है। डिटेल में बात करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें और वीडियो को लाइक कर दें, जिससे कि आपको रियल ऑथेंटिक जानकारी online Adda for study YouTube channel के माध्यम से मिलती रहे। B.Ed वर्सेस बीटीसी मामले पर जैसे ही कोई नई और बड़ी जानकारी निकल कर आती है, मैं आप सभी को बताता रहता हूँ। आज B.Ed और बीटीसी मामले को लेकर कोर्ट में एक सुनवाई चल रही थी और वहां से B.Ed को बाहर करने का आदेश दिया गया था। ये मामला वैसे तो शुरू हुआ था 11 अगस्त 2023 को, लेकिन उससे पहले राजस्थान में 2021 में ही शुरू हो गया था। उसके बाद से पूरे देश भर में ये कोरोना की तरह फैल गया, लेकिन उसके बाद अब तक ये मामला चल रहा है और बहुत सारे अलग-अलग राज्य हैं जहां पर B.Ed को प्राथमिक से या तो बाहर कर दिया गया है या बाहर किए जाने की मांग की जा रही है। अब इसी मामले को लेकर आज कोर्ट में सुनवाई चलती है। कोर्ट के अंदर B.Ed को बाहर करने के संबंध में पक्ष रखा जाता है बीटीसी डीएलएड करने वाले अभ्यर्थियों के माध्यम से, साथ ही साथ उनके वकीलों के माध्यम से। लेकिन कोर्ट जो कहती है जवाब में वो काफ़ी महत्वपूर्ण है। कोर्ट कहती है कि B.Ed को बाहर करना कोई सॉल्यूशन नहीं है, क्योंकि अगर एनसीटीई ने योग्यता बदल करके आने वाले फ्यूचर में बीटीसी की जगह पर ग्रेजुएशन कर दिया तो क्या हम सभी बीटीसी डीएलएड को बाहर कर देंगे? क्योंकि एनसीटीई का कहीं ना कहीं कह सकते हैं कोई नियम नहीं है, वो कभी भी नियम बदल देते हैं। आपने देखा पहले B.Ed करने वाले अभ्यर्थियों के अलावा बीटीसी हुआ करते थे, वो कहते हैं कि ट्वेल्थ के आधार पर बीटीसी करो, प्राथमिक में पढ़ा लो। फिर वो कहते हैं ग्रेजुएशन के आधार पर बीटीसी करो, फिर भी प्राथमिक पढ़ा लो। फिर वो कहते हैं B.Ed करने वाले अभ्यर्थी प्राथमिक पढ़ा लो। फिर कहते हैं B.Ed और एमएड करने वाले अभ्यर्थी भी प्राथमिक पढ़ा लो। फिर आईटीईपी करने वाले अभ्यर्थी भी प्राथमिक में पढ़ा लो। फिर इसके अलावा एनआईओएस डीएलएड करा के भी प्राथमिक पढ़ा लो। ये एनसीटीई है जिसके माध्यम से इस प्रकार के इतने नियम बना दिए गए हैं कि आज जब कोई मामला कोर्ट में चला जाता है तो सबसे पहले ये पीछे हट जाते हैं कि हमें नहीं पता कि आपको क्या आदेश देना है क्या नहीं, और बाद में अभ्यर्थी भुगतते रहते हैं। आज एक ऐसा ही मामला देखने के लिए मिलता है कोर्ट के अंदर, जहां पे कोर्ट में हुई सुनवाई के बाद बहुत सारी चीज़ें देखने के लिए मिली और इस सुनवाई में आपको बहुत कुछ पता चलेगा जब आप इसे ध्यान से सुनेंगे। तो ये वीडियो आप सभी को जो देखने के लिए मिल रहा है वो छत्तीसगढ़ हाई कोर्ट के माध्यम से है, जहां पे B.Ed के संबंध में उन्होंने क्या कहा है पहले आप उसको ध्यान से सुनिए। मैं पॉइंट टू पॉइंट आपको समझाता भी चलूँगा, जिससे कि जो चीज़ें आप सभी को बताई जाएं कम से कम आप सभी को पता तो चल सके कि आखिर वो कहना क्या चाहते थे। अब ध्यान से आप इस बात को सुनेंगे तो आप पाएंगे कि कोर्ट के माध्यम से कही गई बातें शत प्रतिशत पूरे तरीके से सही हैं प्राथमिक में B.Ed को लेकर। चलिए थोड़ा-थोड़ा सुन लेते हैं क्या कहना चाहते हैं।
So how many candidates appointed prior to 11 August 2023?
कोई नहीं है सर, कोई नहीं।
कोई नहीं है।
यहाँ पे जजेस पूछना चाहते थे कि 11 अगस्त 2023 के बाद से कितने ऐसे B.Ed करने वाले अभ्यर्थी हैं जो प्राथमिक में अपॉइंट किए गए हैं। आगे सुने।
When the selection process was initiated?
Uh, sir selection appointments जो है सितंबर 2023,
विज्ञापन कब का था?
विज्ञापन, अ, मई 2023 का।
और पहली लिस्ट कब निकली है?
Yes sir.
पहली लिस्ट
अब यहाँ पे जजेस के माध्यम से भर्ती संबंधित जानकारी मांगी जा रही है कि विज्ञापन कब आया, किस तरीके से देखने के लिए मिला, पहली लिस्ट कब निकाली गई और उससे संबंधित जो कार्य है वो किस तरीके से देखने के लिए मिले। जजेस ने पहले यहाँ पूरे इस मामले को समझने की कोशिश की कि आखिर ये मामला कैसा है, क्योंकि छत्तीसगढ़ के अंदर ये मामला चल रहा था, वहाँ पे जो चयनित अभ्यर्थी हैं उनको बाहर किए जाने की मांग की जा रही थी। जब इस मांग को लेकर उन्होंने कोर्ट के अंदर सुनवाई की तो यहाँ पे उनका कहना ये था कि क्या B.Ed को बाहर करना कोई सॉल्यूशन है। आप ध्यान से सुनें।
Issued in September 2023 by the state of Chhattisgarh, that is after the date of our judgment in Devesh Sharma, which was delivered on 11/8/23. We have already held in our order dated
How many candidates are to be out now?
Sir 2897.
अब यहाँ पे जो देवेश शर्मा का ऑर्डर है उसको पढ़, पढ़कर सुनाते हुए बीटीसी डीलर के अधिवक्ता कहना चाहते हैं कि B.Ed को बाहर कर दिया जाए, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने आदेश दिया है कि जिनको नौकरियां सब्जेक्ट टू आउटकम दी गई हैं उनको क्यों रखा जाए। और इसी को लेकर यहाँ ये गए हुए थे, क्योंकि, अ, जो छत्तीसगढ़ के अंदर बीटीसी डीएलएड करने वाले अभ्यर्थी हैं उनका कहना है कि उनको हटा के उनको नौकरी दे दो। लेकिन यहाँ पे इस मामले पर सुनवाई करते हुए जजेस ने जो कहा वो काफ़ी महत्वपूर्ण है और ये आने वाले समय के लिए और भी ज़्यादा महत्वपूर्ण।
2800.
97.
Yes. Then
Should persuade some more
आपका रिव्यू विव्यू कुछ नहीं चलेगा। या तो ऐसा करो, स्टेट के पास एक तरीका है। आप क्या पढ़े लिखे हो?
Sir diploma holders हूँ सर।
डिप्लोमा है।
Yes sir.
अच्छा ये बताओ, क्या गवर्नमेंट एक बायोमीडिया नहीं, इनको आप स्कूल एजुकेशन में भेज दो, इनको भी नौकरी से ना निकालो, काम तो कर ही रहे, ये तो B.Ed के बदले उसमें अपडेट कर सकते हैं। और इनके लिए डीएड के लिए तो ऑलरेडी पोस्ट निकाले आपने, अभी फिर अभी फिर खाली है, तो क्यों नहीं बायोमीडिया निकाल लेते आप लोग, किसी की नौकरी नहीं जाएगी।
अब यहाँ पे जजेस के माध्यम से ये पॉइंट रखा गया सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है, वो ये कहते हैं कि जो B.Ed करने वाले अभ्यर्थी उनको बाहर क्यों निकाला जा रहा है, क्यों ना उनको माइग्रेट कर दिया जाए, क्योंकि उन्होंने अपने पॉइंट के अंदर इस बात को क्लियर किया है कि जो B.Ed करने वाले अभ्यर्थी हैं वन टू फाइव के अंदर तो पूरे तरीके से एलिजिबल हैं, सॉरी B.Ed वाले अभ्यर्थी वन टू फाइव में एलिजिबल नहीं है, लेकिन सिक्स टू एट के अंदर तो उनका पूरे तरीके से वो है, तो क्यों ना उनको माइग्रेट करके सिक्स टू एट का टीचर बना दिया जाए। ये सारी बातें मैंने आप सभी के सामने लिख दी है जिससे कि आप देख पाएँ। ये पूरी की पूरी वही बातें जो उन्होंने यहाँ पे कही हैं। अब जब आप आगे सुनेंगे तो आगे भी उन्होंने इसी बात को कहा, जब बीटीसी डीएलएड के जो वकील हैं उन्होंने इसका विरोध किया, लेकिन वो आगे क्या कहते हैं आप ध्यान से सुनें।
आपको इनकी नौकरी निकालने से सेटिस्फेक्शन मिलेगा क्या?
No sir, but, uh, Supreme Court ने
वो ठीक है, सुप्रीम कोर्ट का ठीक है, लेकिन गवर्नमेंट हैज आल्सो राइट ना
उन्होंने कहा कि आप क्या चाहते हैं कि बस इनको बाहर ही निकाल दिया जाए, अगर आपको ऐसा लग रहा है तो बाहर निकाल दिया जाए, लेकिन अगर आपके पास एक मौका है कि जब आपको नौकरी मिल रही है, सरकार के पास ऐसा राइट है कि वो प्राथमिक में उसको बना करके रख सकते हैं, तो क्यों ना उसका उपयोग कर लिया जाए। इसी मामले पर जो जजेस हैं वो काफ़ी ज़्यादा कहने की फोकस दिखाई दी इस मामले को लेकर।
Yes sir,
to see that the 3000 persons, अगर आपको निकलवाएँगे तब क्या होगा लगेगा, कल के रोज मान लीजिए तो कहीं ये जजमेंट हो जाए कि B.Ed भी जरूरी नहीं है, डीएड भी जरूरी नहीं है, केवल सिंपल ग्रेजुएशन होगा, तब आप क्या कर लोगे?
यस,
किसी को
तो यहाँ पे उन्होंने कहा कि अगर कल को नियम फिर से एनसीटीई के माध्यम से बदल दिए जाएं तो क्या भर्ती के नियम थोड़ी बदल जाएंगे कि भाई अब B.Ed को निकाल दिया, फिर बीटीसी को निकाल दो, फिर डीएलएड को निकाल दो और फिर इसी तरीके से इस मामले को आगे बढ़ाते जाओ। तो जजेस का जो पॉइंट ऑफ व्यू था वो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण था इस मामले के लिए। अब देखना ये होगा कि इसका प्रभाव आने वाले समय में क्या होता है।
नौकरी से ही निकालने से कोई सोल्यूशन नहीं है। कल के रोज आपका, आप भी उस, उस कैटेगरी में आ सकते हो। समय किसने देखा है?
यस सर, बट इनका जो अपॉइंट
वो अरे ठीक है, हम समझ गए कानून।
सर डिपार्टमेंट को इस बीच, अ, कई बार हम लोग ने नोटिस कराया, फिर भी इन्होंने जानबूझ करके ये कहते थे कि आप कंटेम्प्ट पे जाना जा, जाना चाहते हैं आप जा-, जाइए, कंटेम्प्ट से कुछ भी नहीं होता, ऐसे दस-दस कंटेम्प्ट हम रोज देखते हैं।
हाँ हाँ ठीक है, ठीक है, आप बात मत, ब- ज्यादा मत बोलिए, सब हो जाएगा अभी, आप चिंता मत करें।
जी।
तो यहाँ इस मामले पर सुनवाई करते हुए, सॉरी जजेस के माध्यम से सीधे तौर पे इस मामले पे अपना जो कह सकते हैं स्पष्टीकरण दे दिया गया है कि अगर संभव हो सकता है तो B.Ed को क्यों ना माइग्रेट करके अपर प्राइमरी में भेज दिया जाए, जहां पर बीटीसी करने वाले अभ्यर्थी उनकी अगर B.Ed की जगह नौकरी देनी है, इससे क्या होगा कि B.Ed बाहर भी नहीं होगा और जिसको नौकरी मिलनी चाहिए उसको नौकरी भी मिल जाएगी और ये विवाद भी खत्म हो जाएगा।
Why don't you allot the by media? Ask Madam Mishra to contact.
अब जजेस ने तो इस मामले को लेकर कहा है, लेकिन उन्होंने सरकार को निर्देशित भी किया है। अगली सुनवाई इसकी होने वाली है 25 या 28 नवंबर को, दोनों में से एक है, मुझे कंफर्म नहीं है, बता दूंगा।
है ना, ये इसी में आपको मिल जाएगा। और उस दिन सरकार ये बताएगी कि वो क्या करना चाहते हैं, क्या वो कोर्ट की पॉइंट ऑफ व्यू से सहमत हैं। अगर सहमत हैं तो B.Ed करने वाले अभ्यर्थियों को ऐसे ही नौकरी पर बना करके रख सकते हैं। अगर वो सहमत नहीं है तो फिर B.Ed को हटा सकते हैं। लेकिन कोर्ट का मत पूरे तरीके से क्लियर है कि अगर कोई सॉल्यूशन है जिससे कि B.Ed और बीटीसी दोनों का फ़ायदा हो सकता है, तो क्यों ना हम उनको बाहर निकालने के बजाय उनके लिए कोई सॉल्यूशन निकालें जो 3000 से ज़्यादा नौकरी कर रहे हैं। अब इसको लेकर आपकी राय क्या है वो महत्वपूर्ण है। कोर्ट के डिसीजन को आप कैसे समझते हैं और आप कैसे देखते हैं, उस पर अपनी टिप्पणी देना अवश्य आवश्यक समझें, क्योंकि कोर्ट की तरफ से पहली बार एक B.Ed के पक्ष में फैसला दिया गया है और बेहतरीन फैसला भी लग रहा है। हालांकि ये फाइनल नहीं है जब तक सरकार इस पर कंसीडर ना हो जाए। कोर्ट चाहे तो ऐसा आदेश दे सकती है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने आदेश तो दिया है, लेकिन अगर ऐसा होगा तो फिर देश भर के अंदर B.Ed करने वाले अभ्यर्थियों के रास्ते खुल सकते हैं, क्योंकि यूपी, बिहार और भी अलग-अलग राज्यों में B.Ed को बाहर करने की मांग की जा रही है, लेकिन फिर वहाँ पे वो अभ्यर्थी भी सेफ हो जाएंगे। आपकी राय क्या है, महत्वपूर्ण है, कमेंट करके बताएं। Thank you for watching this video.